नमस्कार, हम गांव वाले बोल रहे हैं और आप Gorakhpur express news देख रहे हैं। भैया देखिए, ऐसा है, Gaon Wale Reporter आज महाराजगंज ज़िले के गांव बेलवा टिकर में पहुंचे थे। तो वहाँ गांव में हल्ला हुआ था कि हमारे गांव का एक लड़का उत्तर प्रदेश में टॉप ट्वेंटी में सोलहवां स्थान लाया है। यह बात सुनको भी हमको भी बड़ा गर्व हुआ कि एक गांव का बेटा गांव का नाम रोशन कर रहा है। तो फिर पता चला उनके घर पे गए तो घर पे कोई था नहीं। फिर पता चला कि सिसवा बाज़ार का एक विद्यालय है आरपीआईसी इंटरमीडिएट कॉलेज, वहाँ पर यह बालक रहता है और किराए के रूम में ये लोग सिसवा बाज़ार में रहते हैं। आपको बता दें, शशांक जायसवाल उत्तर प्रदेश में टॉप ट्वेंटी में सोलहवां स्थान लाए हैं और एक ठेला चलाने वाले का बेटा, एक शिकंजी बेचने वाला का बेटा कहीं ना कहीं पूरे गांव के लिए, इस जनपद के लिए गर्व की बात है कि उत्तर प्रदेश में सोलहवां स्थान लाया है। तो चलिए शशांक से बात करते हैं। अब सबसे पहले तो शशांक को बधाई देते हैं कि एक गांव का बालक पूरे ज़िले का नाम रोशन कर रहा है। तो चलिए आपको शशांक से मिलवाते हैं। तो शशांक जायसवाल बाबू बोल सकता हूँ मैं आपको, छोटे भाई जैसे हो। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you.
कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा फील हो रहा है और मेरे मम्मी पापा को भी बहुत अच्छा फील हो रहा है।
जहाँ तक मुझे आपके बारे में जानकारी है कि आपके पिताजी गोरखपुर में ठेला चलाते हैं, शिकंजी बेचते हैं, क्या सच है?
ये तो सही बात है, लेकिन हमको फील होता है कि मेरे पापा शिकंजी बेचते हैं तभी हम दूसरों को ये बात कहने से थोड़ा अटपट लगता है, लेकिन हम पढ़ते हैं, सोचते हैं कि अपने पापा मम्मी का नाम रोशन कर दें और गांव का भी नाम रोशन करें, अपने विद्यालय का, महाराजगंज का नाम रोशन करें और बहुत आगे बढ़ें।
अटपटा लगता है। अब जो यूपी बोर्ड का रिजल्ट आया है, आप टॉप ट्वेंटी में सोलहवें स्थान लाए हो, गांव में गए थे अपने?
हाँ, गांव में गए थे और
अब गांव के लोग का कैसा रिएक्शन है?
गांव लोग, गांव का लोग बहुत अच्छा रिएक्ट कर रहे थे और उन्होंने कहा कि मेरे गांव का एक लड़का सोलहवां स्थान पाया है, मुझे बहुत खुशी हुई और पेपर में जब मेरा फ़ोटो देखे तो और खुश होने लगे।
अब, अब तो सरकार जो है शशांक बाबू आपके नाम से रोड भी बनवाने जा रही है, तो कहाँ का रोड बनवाएंगे आप?
दरअसल बात यह है कि जो मेरा घर है गांव के पास, वहाँ पे रोड एकदम मतलब सही है, कुछ ही साल हुआ बने हुए।
हम्म, अच्छा,
तो मैं यहाँ पे जो मेरे स्कूल से सिंदूरिया वाले रोड है वो बहुत टूटा फूटा है, साथ चाह रहा हूँ मैं उसी को बनवा दिया जाए।
अच्छा, माता जी को आपको कैसा लग रहा है?
मेरी मम्मी को भी और अच्छा फील हो रहा है और मेरे भैया बहन सबको अच्छा फील हो रहा है।
अच्छा, आगे क्या तैयारी है शशांक आपकी?
आगे मैं इलेवेंथ में मैथ सब्जेक्ट लूँगा और उसी से आईआईटीयन बनना चाहता हूँ और देश का नाम रोशन करना चाहता हूँ।
हम्म,
और।
तो ये शशांक जायसवाल हैं, जैसा कि गांव वाले पहले ही कहे थे कि हम गांव की बात करते हैं और गांव के उन लोग की बात करते हैं जो गांव का नाम रोशन करते हैं, तो उनमें से एक नाम शशांक जायसवाल। अब शशांक जायसवाल के पिताजी से हम बात करते हैं।
चाचा जी, सबसे पहले तो मैं आपको प्रणाम करूंगा।
नमस्ते।
कैसे हैं?
अच्छे हैं।
कैसा लग रहा है आज बेटा नाम कर रहा है?
हमको बहुत बहुत फ़ख्र हमको महसूस हो रहा है कि हम इस मुकाम पर पहुँचे हैं, खुशी के आँसू बह रहे
अरे अरे, आप मत रोइए, आप मत रोइए। ये आपकी मेहनत है और आपका बेटा आपकी काबिलियत को समझ रहा है कि ताकि आप कितने सपने देखें अपने जीवन में, और जो सपने आपने नहीं पूरा कर पाया आज आपके सपने आपका बेटा पूरा कर रहा है।
जी।
तो ये कहीं ना कहीं एक बाप के लिए बहुत गर्व की बात है।
गर्व की बात है।
कैसा लगता है जब पहले दिन आप रिजल्ट आया और आंखों के सामने बेटा का नाम जो है ज़िले और प्रदेश लेवल पे चला गया, तो कैसा लग रहा था?
बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा था।
क्या करते हैं आप?
शिकंजी बेचते हैं गो गोरखपुर।
शिकंजी कहाँ बेचते हैं? गोरखपुर बेचते हैं। तो कहीं ना कहीं आप सिसवा बाज़ार में किराए का रूम लेकर रहते हैं और एक तरह से शशांक के साथ साथ उन तमाम गार्जियन के लिए भी आप एक आइडियल हो कि जो इतनी दिक्कत सह के अपने बेटे को कुछ बनता हुआ देखना चाहते हैं।
जी। जी।
क्या कहना चाहेंगे लोगों को?
हम कहना चाहेंगे कि सभी लोग अपने बच्चों के लिए ऐसे ही त्याग करके उनको आगे बढ़ने का प्रयास करें।
तो तमाम जो गार्जियन इस समय आपको देख रहे हैं आ, या फिर जो बालक देख रहे हैं, जो छात्र देख रहे हैं, उनके लिए क्या संदेश है आपका?
जी। संदेशा ये यही है कि वो अपने मेहनत और लगन से पढ़ाई करें और आगे बढ़ें।
आपका नाम क्या है?
उत्तरी चंद जायसवाल।
तो आ, आप शशांक जायसवाल के पिताजी को सुन रहे थे, आप लोगों ने सुन ही लिया। लेकिन एक बाप जो है दर्द को छुपाकर कितना मुश्किल से बेटे को पालता है, और जब बेटा बाप का नाम रोशन करने लगे तो यकीनन उस बेटे पे भी गर्व होता है और उस बाप पे भी गर्व होता है। शशांक के पिताजी से हम बात कर रहे थे, शशांक के पिताजी काफ़ी भावुक हो गए और उनकी बात सुन के मैं खुद ही बड़ा भावुक हो गया। और अब उनकी माताजी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। माताजी प्रणाम आपको, कैसी हैं?
हाँ बहुत ठीक है सर।
कैसा लग रहा है अब बेटा जो है उत्तर प्रदेश में स्थान लाया है, कैसा लग रहा है?
जी बहुत अच्छा लग रहा है कि बच्चा हमारा मेहनत करके इतने बड़े ओहदे पर पहुँचा है, हमको बहुत खुशी हो रही है।
जो आप लोग की उम्मीद थी, जो आपके सपने थे, जिस रूप में आप अपने बेटे को देखना चाहती थी, वो सपना कहीं ना कहीं बेटा पूरा कर रहा है।
जी। जी जी ज़रूर पूरा कर रहा है।
और आप लोग एक गांव के रहने वाले हैं और शहर में किराए का रूम लेकर इसलिए रहते हैं कि आप अपने बेटे को, अपने परिवार के लोगों को पढ़ा लिखा कर उस काबिल बना दें कि जो दिक्कतें हमसे हो रही है वो बेटे को ना करना पड़े।
जी। जी जी हम लोग इसीलिए गाँव छोड़ कर आए हैं कि ताकि बच्चों का पढ़ाई लिखाई अच्छे से हो और बच्चे आगे तक जाएँ।
अब बेटा जो नाम किया है, अब आप जाती होंगी किसी से मिलने, अब तो पढ़ाई लिखाई की बात होती होगी। इससे पहले तो, तो औरतों के बीच में अब जाती होंगी तो दूसरी बात होती होती है, रिश्तेदारी की बात होती है, कहाँ शादी है, कहाँ क्या है, लेकिन अब तो लोग पढ़ाई की बात आपसे भी करते होंगे।
जी जी बस जब कहीं जाते हैं तो बस बच्चों की पढ़ाई की ही बातें चलती हैं।
अच्छा, ये आपकी बेटी है, आप क्या करती हो?
जी हमारी बेटी।
क्लास एट्थ में पढ़ते हैं R P S school में।
अच्छा, आप छोटी बहन हो शशांक की, तो कैसा लग रहा है भैया नाम कर रहा है तो?
यस। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी की बात है कि भैया इस स्तर तक पहुंचा है।
आप क्या करना चाहती हो?
हम भी आई इंजीनियर बनना चाहते हैं।
भैया की तरह आप भी स्थान लेकर आओगी।
हाँ।
ओके, तो ये शशांक जायसवाल का पूरा परिवार था। Gaon Wale Reporter आज पहुँचे थे सिसवा बाजार के आरपीआईसी इंटरमीडिएट कॉलेज में। वहाँ पता चला कि शशांक किराए के रूम में रहते हैं। फिर हम उस विद्यालय के प्रधानाचार्य नीरज तिवारी के साथ यहाँ पहुँचे थे और आपको Gaon Wale Reporter ने इस पूरे गांव के लोगों से इंट्रोड्यूस करवाया। अभय राव के साथ विष्णु प्रभाकर, Gorakhpur express news.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।